शराब के नशे में धूत दो सग्गे भाईयों ने की दोस्त की हत्या मुम्रा ठाकुर पाड़ा की वारदात। मैं हूँ अफजल शेक और आप देख रहे हैं मुम्बाई टीवी बीते रात शनिवार के दिन रात करीब एक बजे के आसपास मुम्रा ठाकुर पाड़ा से सटववा नाला है और इसी नाले पर धडले से कैरम कलब और शराब का अड़ा है और यहीं पर काफी यूवग रात के समय पर वहाँ पर मैफिल जमाते हैं और काफी जादा नशाव अगेरा करते हैं और इसी में शराब के अड़े से लग कर एक दिवाल है और इसी दिवाल के बाजू में एक शेड़ बनाया गया है और इसी शेड़ के नीचे कुछ युवक बर्तडे पार्टी बना रहे थे यनि 7-8 युवक बर्तडे पार्टी के दोरान शराब के नशे में धुत्ते और इसी कदम जो की साथी दोस्ते उसको मौत के घाट उतार दिया यानि नशे में इतने धूत थे कि ये लोग अपने दोस्त के ही नहीं रहे और सीधा इतना बुरी तरीके से उसे जखमी किया कि जो घायल अवस्ता में उदे कदम उसे अस्पताल ले जाए गया जहां पर उसे मृत गो कोशित करने के दोरान पुलिस ने इस मामले में दो लोगों को गिरफतार कर लिया दोनों की गिरफतारी के बाद पुलिस के उपायुक थे डीसीपी गनेश गाउडे जी उन्होंने क्या जान करी दिये वो हम आपको सुनाते हैं अब ये बहुत बड़ा सवाल है कि देर रात को धडले से जो कैरम क्लब और जो शराब का अड़ा बना रहता है उस पर पुलिस परशाशन कारवाई करेगी या नहीं क्योंकि डीसीपी गनेश गाउडे जी ने अश्वाशन दिया है कि हम इंक्वाइरी करेंगे जो भी स्टाफ के अंदर ये सारी चीजे हुई है उस पर जान जो है बैठाई जाएगी फिलहाल जो है उदे कदम की इस हत्या ने माहोल में काफी जादा संसनी और तनाव पैदा कर दिया है और नशे के इस कारोबार में फिर एक जो है उदे कदम नामक इस युवक की हत्या हो गई कर रात आठ एपरिल 2013 को रात तकरिबन एक बज़े के आस पास ठाकूर पड़ा गाजी टाओर के पास एक साथा डोस्त बड़े की पार्टी वहां पे कर रहे थे बड़े पार्टी के लिए वह बहारी बैटकर दारू पी रहे थे दारू पीते समय उदे कदम इसके साथ सिद दू शेवके ये दोनों ने मिलकर दोनों भाई है उदे कदम का मर्डर किया जग्रे का कारण जो बहुत बड़ा नहींता दारूपि ये थे दारूपि थे समय उनका नामिलाँ कुछ तो इसके वजे से तक बड़ा कारण बड़ा कारण दो आरूपि आरस के है सिद्धु शर तो अरूपी पीके उपर इसके पहले भी एक गुना दखी लग दोनों एक ही गुने में दोनों आरूपी है सर जी सेरिये में यहां पर यह घटना हुई है वहां पर एक कैरम कलब है और पास में ही एक दारो का अड़ा है वता अस्थानी लोग बता रहे हैं कि रात के समझ वह काफी तकलीफ होती है यहां पर उड़दंग करते हैं एक पत्रे का शेट लगा हुआ है उहीं पर घटना हु तो उनके उपस्टी टैक्शन पुलिस की तरफ से लिया जाएगा सर वह करना जरूरी है क्योंकि वहां पर नई हुआ जो बच्चे लोगे ना भार रोड के साइट पर नहीं रिक्षा में बहुत सारे साजा आप को यह करता है तो अगर आपका इसमें से यो बढ़ेगा और स कोई इलिगल एक्टिविटी करता है तो उसके बारा में 112 नंबर पर उन्होंने कॉल करके बाना चाहिए इमिजेटली हमारी पूलिस मदद वहां पे पहुंचेगी और उन्होंको उठाकर जो लिगल एक्षा लिया गया है ऐसी तमाम अप्डेश से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब गरें मुंबई टीवी मैं अजल शेक फिराज रूँगा एक ने नियूस के साथ